तो चलिए दोस्तों, लेकर आ चुके हैं आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग सी वीडियो। यहाँ पर हमने कैटराइज करें दो डिफरेंट ब्रांड के फ़ोन। एक तरफ मैंने रखा है X70 Pro, जिसमें आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिल जाएगा और काफ़ी अच्छा काम जो है vivo के X70 Pro में इस बार हमें देखने को मिलने वाला है। वहीं इसी का कंपेरिजन करने वाले हैं iPhone 12 के साथ। यहाँ पर आपको दो लेंस देखने को मिलते हैं, जिसमें 12 मेगापिक्सल का वाइड लेंस है एंड ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है और फ्रंट में भी आपको 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा जो है iPhone 12 में देखने को मिल जाएगा। ढेर सारे सैंपल्स आपको देखने को मिलने वाले हैं, वो जानने के लिए बिल्कुल वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा।
ये वीडियो जो रिकॉर्ड हो रहा है ये one zero eight zero thirty F P S पर रिकॉर्ड हो रहा है। यहाँ पे कोई भी स्टेबलाइजेशन मोड ऑन नहीं है। आप देख सकते हैं क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। किसमें आपको स्टेबल जो है नॉर्मल स्टेबल आपको ज़्यादा देखने को मिल जाता है, वो आपके सामने है। में ज़रूर बताइएगा कि आपके सामने किसका ज़्यादा अच्छा वॉइस यहाँ पर आपको सुनने को मिल रहा है और यहाँ पर वीडियो किसका ज़्यादा स्टेबल है, या iPhone 12 का या फिर X70 Pro का, कमेंट में ज़रूर से बताइएगा।
जैसे ही आप कैमरे पे स्विच करते हैं 1080 60 FPS से, तो यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। स्टेबलाइजेशन काफ़ी ज़्यादा बेटर X70 Pro में देखने को मिलता है, बिकॉज यहाँ पर गिम्बल स्टेबलाइजेशन कैमरा आपको दिया गया है iPhone 12 में, लेकिन यहाँ पर डिटेल्स आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है एज कंपेयर X70 Pro से। तो वीडियोस में यहाँ पर ये चीज़ आपके सामने निकल कर आती है, काफ़ी ज़्यादा क्लोज टू नेचुरल iPhone 12 की वीडियोस आपको देखने को मिल जाएगी। अब अगर हम बात करें यहाँ पर इमेजेस की, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टफ कॉम्पिटिशन हमें दोनों ही फोन में देखने को मिलता है। जिस तरीके से vivo की एक्स सीरीज हमारे सामने निकल कर आई है, X70 Pro हुआ या फिर Pro Plus, काफ़ी ज़्यादा फोटोज अच्छे हमें इस फोन के देखने को मिलते हैं। iPhone 12 से भी अगर हम इसका कंपैरिजन करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा दोनों में एक हल्का फुल्का ही डिफरेंस आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो इमेजेस की बात करें अगर यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं दोनों ही फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बेटर इमेज आपके सामने प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें एक अच्छे ग्रीन कलर की, जो आपको बिल्कुल क्लोज टू नेचुरल रखने की कोशिश करता है, वो आपको iPhone 12 में देखने को मिल जाएगा। और अगर हम बात करें पीछे के बादलों की, वो भी काफ़ी एक नेचुरल जो कलर हमारे सामने निकल कर आता है, आई कॉन्टेक्ट से अगर आप देखते हैं, वो चीज़ हमारे सामने यहाँ पर iPhone 12 में देखने को मिल जाएगी। एक चीज़ हमारे सामने ये निकल कर आती है कि vivo के फ़ोन्स में थोड़े से कलर जो होते हैं बूस्टेड हो जाते हैं। अगर ह्यूमन शॉट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो एक कलर बिल्कुल जो स्किन टोन जो होता है वो iPhone 12 में बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पर एक क्लियर नेचुरल रखा गया है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर वाइट टोन जो है थोड़ा सा आपको X70 Pro में देखने को मिलता है। राइट साइड के अगर बैकग्राउंड की अगर हम बात करें, लाइट वगैरह और शेडो की जो चीज़ है वो काफ़ी अच्छे से मेंटेन iPhone 12 में की गई है। X70 Pro में थोड़े से कलर जो है फेड आउट यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। अगर यहाँ पर इस इमेज की बात करें तो डिटेल्स नो डाउट दोनों ही फोन के काफ़ी अच्छी निकल कर आती है। कलर्स के एक्सपोजर में थोड़ा सा हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। यहाँ पर थोड़ा वार्म टोन में हमें X70 Pro के फोटोज देखने को मिलते हैं। थोड़े से कलर इनहेंस यहाँ पर इस बार iPhone 12 में हमें नजर आए। ब्लैक को काफी ज्यादा ब्लैक कर दिया, स्किन टोन वगैरह अच्छे से मेंटेन करके रखा गया है यहाँ पर iPhone 12 में। यहाँ पर इस इमेज की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सन की जितनी सन डायरेक्ट लाइट आपके बॉडी पे पड़ती है वो ज्यादा कैप्चर यहाँ पे iPhone 12 ने की है। थोड़े से यहाँ पर कलर इस बार डाउन कर दिए, फिर से हमें वार्म कलर का इमेज जो है, वार्म टोन पर इमेज जो है वो हमें X70 Pro में देखने मिल रहा है। लाइक धूप को थोड़ा कम कर दिया है, इतनी ज़्यादा फेस और बॉडी पे आपको इतनी धूप ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है, जो चीज़ हमें iPhone 12 में ज़्यादा डिटेल के साथ निकल कर आती है। इस बार यहाँ पर इमेज में नजर आई है।
आप देख सकते हैं आसपास के सारे बैकग्राउंड्स को थोड़ा सा ग्रीन को ज़्यादा डार्क टोन पर रखा है, लेकिन iphone 12 में आपको काफ़ी अच्छी क्लोज टू नेचुरल इमेज यहाँ पर इस बार देखने को मिलती है। लाइक हम बात करें फुट रेस्ट की, जितने भी हमें यहाँ पर पाथ बना हुआ है फुट का, उसकी भी डिटेल के साथ कलर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। पीछे रेक बनी हुई हमारी येलो कलर की, वो भी आपको काफ़ी क्लियर तरीके से शो हो जाती है। और यहाँ पर अगर बात करें दोनों ही फ़ोन के डिटेल के मामले में, उसमें हमें ज़्यादा कमी दो किसी में भी देखने को नहीं मिलती है। डिटेल्स आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पर दोनों ही फ़ोन्स के अंदर यहाँ पर देखने को मिल जाती है। वहीं अगर हम बात करें टोन्स की, कलर टोन्स की, तो यहाँ पर येलो टोन, येलो टोन पर हमें ज़्यादा फोटोज़ जो हैं X70 Pro के देखने को मिलते हैं। उसी के साथ यहाँ पर अब iPhone 12 के अंदर आपको जो है व्हाइट टोन की तरफ यहाँ पर कलर्स देखने को मिलते हैं। कलर बैलेंस यहाँ पर जो है इतना ज़्यादा प्रॉपर दोनों ही चीज़ में देखने को मिलता है। कहीं कहीं पे जैसे वार्म की तरफ जाता है, कहीं पे थोड़ा सा व्हाइट टोन की तरफ iPhone 12 यहाँ पर निकल कर आता है। वहीं अगर हम सिंपल शॉट के बाद अगर वाइड एंगल की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। लाइक पहले पहली बात तो आपके सामने फील्ड ऑफ व्यू iPhone 12 का ज़्यादा बेटर निकल कर आता है, बिकॉज यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के अंदर अलग अलग लेंस अल्ट्रा वाइड के यहाँ पर दिए हैं। लाइक X70 Pro में भी दिया हुआ है, iPhone 12 में भी दिया हुआ है, दोनों में 12 मेगापिक्सल के लेंस है। लेकिन अगर हम बात करें कलर्स की या फिर डिटेलिंग के मामले में, is the best one iPhone 12। वहीं अगर सेकंड इमेज की बात करेंगे, आप सन के अपोजिट में जाकर डायरेक्ट, डायरेक्ट सन के कॉन्टैक्ट में अगर आप फोटोज क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक चीज़ निकल कर आती है। यहाँ पर फ्लेयर्स तो आपको सन की बहुत रेज जितनी भी होती है iPhone 12 में कम देखने को मिलती है एज कंपेयर X70 Pro से, वो काफ़ी ज़्यादा डाउन करके रखने की कोशिश करता है, बट फिर भी आपको फ्लेयर्स थोड़ी सी नजर आती हैं। बादलों का कलर जो है वो आपको थोड़ा डिटेल के साथ निकल कर iPhone 12 में देखने को मिल जाएगा। नीचे ग्रास की अगर हम बात करें तो obviously detailing is better iPhone 12 के अंदर आपको ज़्यादा बेहतर सी इमेज देखने को मिलती है। कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे से मेंटेन करके यहाँ पर इस बार हमारे सामने iPhone 12 के सामने निकल कर आते हैं। तो वहीं सन के अपोजिट में जाकर आप फोटो क्लिक करेंगे जैसे ही आप, तो आपके सामने एक और चीज़ निकल कर आती है। यहाँ पर थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट गड़बड़ा है, एक्सपोजर थोड़ा ज़्यादा हुआ है, मतलब व्हाइट टोन हमें थोड़ी सी ज़्यादा X70 Pro में देखने को मिलती है। iPhone 12 के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा क्लोज टू नेचुरल कलर देखने को मिलते हैं, डिटेलिंग ऑब्वियसली ज़्यादा है। मतलब कुल मिलाकर आपके सामने एक चीज़ निकल कर आती है कि वाइड एंगल के मामले में iPhone 12 की क्वालिटी जो है वो ज़्यादा बेस्ट आपके सामने एस X70 Pro से देखने को मिल जाएगी। और वहीं वाइड एंगल ह्यूमन शॉट की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली यहाँ पर अलग अलग पोज देके आप यहाँ पर वाइड एंगल के फोटोज लेते हैं, काफ़ी अच्छी इमेजेस आपको देखने को मिलती है। मतलब फील्ड ऑफ व्यू यहाँ पर भी बेस्ट है iPhone 12 का, कलर्स वगैरह यहाँ पर भी ज़्यादा डिटेलिंग के साथ निकल कर आते हैं, काफ़ी अच्छे से फेस टोन की कलर को भी यहाँ पर मेंटेन करके दिखा है। X70 Pro में आपको बिल्कुल क्लियरली डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, कलर जो है वाइट आपका फेस ज़्यादा यहाँ पर नहीं हो जाता है, लेकिन आपको यहाँ पर स्किन टोन का कलर काफ़ी स्किनी रखा है यहाँ पर iPhone 12 के अंदर। वहीं अगर दोनों फ़ोन के हम जूम टेस्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर आपके सामने इमेज है, आप देख सकते हैं 8 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप लेंस अलग से यहाँ पर X70 Pro में दिया है। ये वन एक्स पर जूम, वन एक्स पर इमेज मतलब नॉर्मल प्लेन शॉट आपके सामने देखने को मिल जाता है। उसी के साथ जैसे आप टू एक्स पे जूम करते हैं, टू एक्स के अंदर भी इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी डिटेलिंग के साथ दोनों ही फोटोज आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे ही आप फाइव एक्स पे जूम करते हैं तो ऑब्वियसली डिटेलिंग के मामले में X70 Pro यहाँ पर बेस्ट है, बिकॉज यहाँ पर अलग से इनबिल्ट लेंस यहाँ पर दिया गया है और फाइव एक्स का जूम ही आपको 12 में देखने को मिलता है। एक खास चीज और है, यहाँ पर सिक्सटी एक्स तक का आपको यहाँ पर सपोर्ट जो है X70 Pro में देखने को मिल जाएगा। 5x तक जैसे जूम करते हैं तो डिटेलिंग के मामले में is better Vivo X70 Pro। वहीं अगर रियर साइड के पोर्ट्रेट शॉट की अगर हम बात करें पोर्ट्रेट लेंस की, X70 Pro में 2x जूम के साथ पोर्ट्रेट लेंस के आपको फोटोज देखने को मिलते हैं। iphone 12 के अंदर भी आपको पोर्ट्रेट लेंस की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलती है। यहाँ पर भी आपको पीछे के बादल वगैरह और काफ़ी अच्छे से एड डिटेक्शन जो है iphone 12 में भी देखने को मिल जाएगा। ऑब्जेक्ट सिलेक्शन की अगर जो बात होती है तो वो iphone 12 के अंदर ज़्यादा बेटर देखने को मिलता है। एड डिटेक्शन वगैरह काफ़ी अच्छे से करके रखी गई है। वहीं अगर हम vivo X70 Pro की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी आपको जो है पोर्ट्रेट वाली क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। आपको आसपास के कलर्स भी जो है काफ़ी अच्छे से निकल कर आते हैं और जो टू एक्स जूम का जो आपका जो सपोर्ट है पोर्ट्रेट का, वो काफ़ी अच्छे तरीके से पोर्ट्रेट शॉट है, फोटोज जो है वो आपके सामने यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। वहीं दोनों पोर्ट्रेट्स के अंदर अगर हम कलर्स की बात करें तो कलर्स थोड़े से इनहेंस इस बार हमें X70 Pro में ही देखने को मिल रहे हैं। थोड़े से यहाँ पर वार्म टोन की तरफ iPhone 12 के फोटोज देखने को मिलते हैं। ब्लर इफेक्ट दोनों ही फोन के अंदर काफी अच्छा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर किसी जगह मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स अगर होते हैं आपके सामने, जैसे आप देख सकते हैं पपीज यहाँ पर आपके सामने 2 से 3 है, इसके अंदर अगर एज डिटेक्शन और डिटेलिंग अगर बात करें तो यहाँ पर obviously iPhone 12 is a clear winner. आपके सामने देख सकते हैं रियर साइड पे बिल्कुल पीछे के साइड से बैकग्राउंड को काफ़ी अच्छे से यहाँ पर जो है पोर्ट्रेट इफेक्ट रखा गया और ऑब्जेक्ट्स को काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गया है। हम फुट की अगर बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर भी क्लियर डिटेलिंग के साथ आपको जो कलर्स हैं वो iPhone 12 में ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाएगा। ह्यूमन सेल्फी की अगर बात करें तो प्लेन शॉट, प्लेन सेल्फी है, लाइक पोर्ट्रेट लेंस, पोर्ट्रेट शॉट यहाँ पर यूज नहीं किया गया है। प्लेन सेल्फी की अगर बात करें दोनों फोटोज में आपको क्लियरली डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। Vivo X70 Pro के अंदर व्हाइट एक्सपोजर थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलता है, स्किन के कलर्स को काफ़ी ज़्यादा अलग शो करता है। लेकिन iPhone 12 के अंदर ये अच्छी चीज़ है, आपको बिल्कुल जो आपका स्किन टोन है, आपका स्किन कलर है, उसी तरीके के साथ आपके कलर्स जो हैं यहाँ पर देखने को मिलते हैं। एक यहाँ पर थोड़ा सा बग हमें जो है X70 Pro में देखने को मिलता है। फ्रंट सेल्फीज के अंदर आपको यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा पोर्ट्रेट के अंदर प्रॉब्लम देखने को मिलती है। आप अगर जब फोटो क्लिक करते हैं उस टाइम तो ब्लर इफेक्ट दिखता है आपको, लेकिन आप, आप आउटपुट देखते हैं जैसे रिजल्ट आपका निकल कर आता है, आप देख सकते हैं X70 Pro के अंदर आपको ज़रा भी नहीं लगेगा कि पोर्ट्रेट सेल्फी है, लेकिन आप iPhone, iPhone 12 के अंदर आपको क्लियरली शो हो जाएगा। एज डिटेक्शन काफ़ी अच्छे हैं, बैकग्राउंड काफ़ी अच्छे से यहाँ पर इस बार ब्लर iPhone 12 ने यहाँ पर किया है। इस इमेज से भी आप अंदाजा लगा सकते हैं, यहाँ पर भी पोर्ट्रेट शॉट अगर हम बात करें तो iPhone 12 का बेटर निकल कर आया है। स्किन टोन वगैरह काफ़ी अच्छे से यहाँ पर जो है सेल्फी के आपके ह्यूमन के iPhone 12 ने बेटर करके रखें। व्हाइट एक्सपोजर थोड़ा ज़्यादा है, अगर आपको कलरफुल फोटोज चाहिए तो X70 Pro के अंदर आपको थोड़े से बूस्टेड कलर देखने को मिलते हैं, जो कि यहाँ पर iPhone 12 ने काफ़ी अच्छे से मेंटेन करके रखे। और जैसे कि आप डायरेक्ट सन के कॉन्टैक्ट में जाकर ज़्यादा धूप अगर कहीं आउटडोर आप शूट कर रहे हैं, अगर उस टाइम पर अगर सेल्फी लेते हैं तो उसमें भी आपको सामने क्लियर रिजल्ट निकल कर आ जाएगा। दोनों ने इस बार काफ़ी अच्छा वर्क किया है। एज डिटेक्शन अगर पोर्ट्रेट सेल्फी अगर हम बात करें वो आपको iPhone के अंदर ज़्यादा बेटर देखने को मिलते हैं, लेकिन X70 Pro में आपके कलर्स वगैरह वो काफ़ी अच्छे से मेंटेन करके रखा रखता है। तो दोस्तों आपके सामने क्या बेटर चीज़ें आपको देखने को मिलती है इस फोन के अंदर, वो सामने क्लियर शो कर दी है। जैसे कि अगर आप प्राइस पॉइंट अगर आपका पचास हज़ार से अंदर अंदर है तो X70 Pro भी आपके लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। लेकिन अगर आप iOS को पसंद करते हैं और ज़्यादा पैसा खर्च खर्चा करना चाहते हैं और फोटोग्राफी के शौकीन हैं तो आप iPhone 12 की तरफ जा पर जा सकते हैं। लेकिन आप नॉर्मल अगर हर चीज़ के फोटोज़ वगैरह लेते हैं फील्ड ऑफ पे और आपका बजट जो है ज़्यादा इंक्रीज नहीं करना चाहते हैं तो X70 Pro भी आपके लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है इस प्राइस पॉइंट पर। तो फ्रेंड आपको कैसे लगी वीडियो, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर मैंशन करिएगा और जुड़े रहिए Tech House की फैमिली के साथ।